नमस्कार, स्वागत है आपका chamatkari totke channel पर। दोस्तों, घर की सुख सुविधा और समृद्धि के लिए vastushastra में कई नियमों की बात की गई है। यदि आपके घर में तनाव बना रहता है और आपको सुकून की नींद नहीं आती है, परिवार में झगड़ा होता रहता है, तो आपको अपने घर के vastu दोष पर ध्यान देना चाहिए। ये vastu tips आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। चाहे आप एक बंगले में रहें या एक छोटे से मकान में, घर के vastu का प्रभाव घर के रहने वाले सदस्य पर पड़ता है। इससे बच्चों की पढ़ाई लिखाई से लेकर हर सदस्य की सेहत और करियर पर भी प्रभाव पड़ता है। vastushastra के अनुसार उत्तरमुखी जमीन में पश्चिम दिशा में खाली जगह नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि ऐसे मकान में रहने वाले पुरुषों को शारीरिक, मानसिक और आर्थिक परेशानियों से जूझना पड़ता है। vastushastra के अनुसार उत्तरमुखी घर का मुख्य दरवाजा पूर्व की बजाय पश्चिम दिशा की ओर हो तो घर के लोग अधिक समय तक स्थिर नहीं रह पाते। ऐसे घर के मालिक को धन कमाने के लिए अधिकांश समय बाहर ही रहना पड़ता है। जानते हैं घर के लिए vastu के कुछ विशेष नियम। तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। घर का निर्माण करने से पहले भूमि पूजन करना आवश्यक होता है। ये घर के जुड़े vastu नियमों को ध्यान रखते हुए होनी चाहिए। इसके बाद आपको ये निर्णय लेना होगा कि किस स्थान पर कौन सी चीज का निर्माण होगा और कौन सी चीजें शुभ फल देंगी। vastu के अनुसार तिराहे या चौराहे पर, वीरान और शोरगुल वाले स्थानों पर, शहर या गांव से दूर और अवैध गतिविधियों के समीप घर नहीं बनाना चाहिए। सड़क या गली के अंत में जहां सड़क समाप्त होती है वहां भी मकान नहीं बनाना चाहिए। vastushastra के अनुसार नए घर का निर्माण करते समय पुरानी लकड़ी, ईंट या शीशे का उपयोग नहीं करना चाहिए। इस तरह के पुराने सामग्री को घर के किसी कोने में नहीं रखना चाहिए। vastu के अनुसार घर का प्रमुख द्वार ईशान, उत्तर, वायव्य और पश्चिम दिशाओं में से किसी एक में स्थापित किया जाना चाहिए। मुख्य द्वार के सामने सीढ़ियां नहीं होनी चाहिए। यदि संभव हो तो सीढ़ियों के आरंभ और अंत में दरवाजा जरूर बनवाएं। vastushastra के अनुसार घर में निर्मित सीढ़ियों के लिए दक्षिण, पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशा शुभ मानी जाती है। उत्तर पूर्व या ईशान कोण में स्थित सीढ़ियों के vastu दोष से आर्थिक हानि, बीमारी और परेशानी हो सकती है। इसके अलावा घर के बीच स्थित खाली जगह यानी ब्रह्म स्थान हमेशा रिक्त रहनी चाहिए। सोने वाले कमरे में क्रोधित देवी देवताओं की तस्वीर लगाने से भी मानसिक तनाव की समस्या होती है। अगर आपके कमरे में भी क्रोधित देवी देवताओं की तस्वीर है तो उन्हें हटा दें। ऐसा करने से मानसिक तनाव की समस्या दूर हो जाएगी। एक चीज का अवश्य ध्यान रखें कि घर में भी माँ काली, भैरव देव और शनि देव की तस्वीर ना लगाएं। vastushastra के अनुसार घर की आंतरिक नकारात्मक ऊर्जा को रोकने के लिए घर के मुख्य द्वार पर रोली के सहारे दाईं ओर शुभ और बाईं ओर लाभ लिखना चाहिए। साथ ही द्वार के ऊपर रोली से ओम का प्रतीक बनाया जा सकता है। इसके साथ ही स्वास्तिक का प्रतीक बनाना भी शुभ माना जाता है। द्वार पर अशोक के पत्तों से बनी बंदरवार भी लगाई जा सकती है।
इस प्रकार के कार्यों से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और सभी कार्यों में समृद्धि आती है। घर के प्रत्येक कोने में देवी देवताओं के चित्र या मूर्ति रखने के बजाय पूजा स्थल बनाकर ईशान, उत्तर या पूर्व दिशा में पूजा करना विशेष फलदायी है। घर की छत, बालकनी या सीढ़ी के नीचे कभी भी कबाड़ भरने की सलाह नहीं दी जाती है। गाड़ी को रखने के लिए दक्षिण पूर्व या उत्तर पश्चिम दिशा सबसे शुभ मानी जाती है। इस दिशा में ओवरहेड टैंक बनवाने की भी सलाह दी जाती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ vastu नियम जिनसे आप भी अपने घर में तनाव से मुक्त रह सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।